डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, भारत बांग्लादेश संयुक्त सलाहकार आयोग की बैठक। हाल ही में भारत बांग्लादेश के बीच सातवें दौर की संयुक्त सलाहकार आयोग यानी जॉइंट कंसल्टेटिव कमीशन संक्षिप्त में जेसीसी की बैठक नई दिल्ली में संपन्न हुई। इस बैठक की सह अध्यक्षता भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और उनके बांग्लादेशी समकक्ष डॉक्टर ए के अब्दुल मोमेन ने की। गौरतलब है कि कोविड 19 महामारी की शुरुआत के बाद से यह पहली भौतिक बैठक थी। इसका पिछला संस्करण आभासी रूप से 2020 में आयोजित किया गया था। इस बैठक के दौरान विभिन्न मुद्दों जैसे साझा नदियों और जल संसाधन प्रबंधन, जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन, कृषि और खाद्य सुरक्षा आदि क्षेत्रों में सहयोग को और गहरा करने पर बातचीत हुई। इसके अलावा दोनों पक्षों ने सतत व्यापार के क्षेत्रों में सहयोग को और मजबूत करने के लिए मिलकर काम करने पर प्रतिबद्धता व्यक्त की। आईटी और साइबर सुरक्षा, नवीकरणीय ऊर्जा आदि के क्षेत्रों में सहयोग को और मजबूत करने के लिए मिलकर काम करने पर सहमति व्यक्त की। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सुरक्षा, स्टार्टअप, फिनटेक आदि के लिए मिलकर काम करने के प्रति तत्परता भी जाहिर की गई। गौरतलब है कि 2021 में भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश की यात्रा की। यात्राओं का मकसद तीन विषयों को मनाना था: बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी, बांग्लादेश की स्वतंत्रता की 50वीं वर्षगांठ और भारत बांग्लादेश राजनयिक संबंधों की स्वर्णिम वर्षगांठ। बता दें कि दोनों देशों ने सुरक्षा और सीमा प्रबंधन से लेकर परस्पर लाभकारी व्यापार और निवेश प्रवाह तक हर क्षेत्र में पहले से कहीं ज्यादा करीब से काम किया है। इसके अलावा भारत बांग्लादेश की सेनाओं ने हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति के 10वें संस्करण का आयोजन किया था। भारत बांग्लादेश जेसीसी का आठवां दौर 2023 में बांग्लादेश में आयोजित किया जाएगा।
डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर देखना न भूलें हर मंडे से सैटरडे दोपहर 12 बजे विभिन्न पीसीएस एग्जाम्स के लिए current affairs based MCQ programme daily PCS GK.